नमस्कार, आप देख रहे हैं we Time News. बढ़ते हैं छत्तीसगढ़ की खबरों की ओर। शहर में चोरी करने वाला आरोपी को बोधघाट पुलिस ने किया गिरफ्तार। बस्तर पुलिस के द्वारा आपराधिक तत्वों के विरुद्ध लगातार कार्रवाई की जा रही है। इसी तारतम्य में 20 सितंबर को मुखबिर सूचना के आधार पर वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक जितेंद्र सिंह मीणा के मार्गदर्शन और अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक निवेदिता पॉल और नगर पुलिस अधीक्षक विकास कुमार सिंह के पर्यवेक्षण में थाना प्रभारी बोधघाट के नेतृत्व में बोधघाट पुलिस टीम के द्वारा चोरी के प्रकरण में एक आरोपी को गिरफ्तार किया गया। 15 अगस्त की रात्रि में बौद्ध मंदिर में हुए नकदी रकम लगभग पच्चीस हजार रुपए की चोरी और 7 सितंबर की रात्रि में हुए छोटा हाथी व मोबाइल चोरी की घटना पर प्रार्थी की रिपोर्ट पर थाना बोधघाट में पृथक पृथक अपराध पंजीबद्ध कर आरोपी और चोरी हुई संपत्ति की लगातार पतासाजी की जा रही थी। इस दौरान CCTV footage, cyber cell Jagdalpur की मदद से और मुखबिर सूचना के आधार पर उपरोक्त आरोपी प्रेमराज नेताम पिता गागरू से घटना के संबंध में पूछताछ की गई, जो उपरोक्त दोनों घटना कारित करना स्वीकार किए तथा चोरी किए हुए संपत्तियों में नकदी रकम चौबीस हजार पाँच सौ रुपए, बौद्ध मंदिर चोरी का और राउत पारा से चोरी हुए छोटा हाथी क्रमांक C G one seven K R five six six five कीमती लगभग दो लाख पचपन हजार रुपए, दो नग मोबाइल कीमत चौदह हजार रुपए, नकदी रकम एक हजार रुपए, कुल कीमत दो लाख सत्तर हजार रुपए को पेश करने से मौके में ही गवाहों के समक्ष जब्त करते हुए उपरोक्त आरोपी प्रेम राज नेताम पिता गागरू राम नेताम के विरुद्ध थाना बोधघाट में धारा चार सौ संतावन तीन सौ अस्सी भादवी के अंतर्गत आरोपी को गिरफ्तार कर न्यायिक रिमांड में न्यायालय भेजा गया। We Time News के लिए जगदलपुर से बास्की ठाकुर की रिपोर्ट।